हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग? आज हम इस वीडियो में हमारा इंग्लिश का 2.2 करेंगे, जिसका नाम है the worth of a fabric. ये मैं आपको पूरा चैप्टर हिंदी में एक्सप्लेन करूंगा। इससे पहले जो 2.1 है मैंने एक्सप्लेन भी किया है और क्वेश्चन आंसर्स भी दिए हैं, अगर आपने नहीं देखा तो देख लो, ठीक है। तो देखो, ये हमारे चैप्टर का नाम क्या है, the worth of a fabric. Worth मतलब क्या होता है? कीमत। फैब्रिक मतलब क्या? कपड़ा। मतलब कि एक कपड़े की कीमत। इसके बारे में हम आज इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। देखो, the worth of a fabric, कपड़े की कीमत हमें तो पता है, लेकिन जो मार्केट में कपड़े की कीमत होती है उसकी बात नहीं है, यहाँ पे वो नहीं बताया गया। यहाँ पे एक कपड़े की असली क्या कीमत होती है, क्या वैल्यू होती है, मतलब कि उस कपड़े को बनाने में कितनी मेहनत लगती है, कहाँ से कहाँ प्रोसेस कितना होता है, वो सब हमें यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो देखते हैं, चैप्टर स्टार्ट करते हैं। Thiruvalluvar was a great Tamil saint poet who lived more than 2000 years ago. देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, देखो सेंट मतलब क्या, संत, पोएट मतलब कवि। क्या बोल रहे हैं कि थिरुवल्लुवर तमिल के एक महान संत कवि थे जो आज से 2000 साल पहले इनका जन्म हुआ था, ठीक है। Thirukkural is the book of his teachings. क्या बोल रहे हैं, जो थिरुकुरल है ये इनकी बुक है जिस, जिसमें इन्होंने जो सीख दी है, जो बातें बताई, वो सारी इसमें लिखी हुई है। इनकी जो कविता है, इन्होंने जो सीख दी है, सब कुछ इसमें लिखा हुआ है। It is greatly loved and respected even today. देखो और क्या बोल रहे हैं, देखो लव मतलब प्यार किया जाना, रिस्पेक्टेड मतलब सम्मान मिलना, इवन टुडे मतलब आज भी। क्या पर बोल रहे हैं कि जो इनकी बुक थी थिरुकुरल, इसे आज भी लोगों द्वारा प्यार दिया जाता है और सम्मान दिया जाता है, ठीक है। Thiruvalluvar was a textile weaver. देखो टेक्सटाइल वीवर मतलब क्या, कपड़े की बुनाई करने वाला, ठीक है। तो क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो थिरुवल्लुवर है ये कपड़े की बुनाई करते थे, okay. He wove beautiful fabrics and saris and sold them in the markets. क्या बोल रहे हैं, जो थिरुवल्लुवर थे ये ब्यूटीफुल मतलब बहुत ज़्यादा खूबसूरत जो फैब्रिक है, जो कपड़े हैं और जो साड़ी है, इनकी बुनाई करते थे कपड़े और साड़ी की, और इन्हें मार्केट में बेचा करते थे। पीपल सेड, देखो आप अगर नीचे देखोगे यहाँ पे हमें दिखाया गया है थिरुवल्लुवर, यहाँ पे आपको दिख रहे हैं ये थिरुवल्लुवर है और ये कोई दो जन है जो खरीदने आए हैं सामान, इनके बारे में हमें आगे बताया गया है। अभी देखते हैं आगे क्या है। People said that he never got angry, angry, never used bad words, never shouted at anyone. देखो यहाँ पर एंग्री मतलब गुस्सा होना, बैड वर्ड्स मतलब आप बोल सकते हो बुरे शब्द या तो गाली आप बोल सकते हो, ओके, गाली देना, शाउटेड मतलब चिल्लाना। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि लोग ये कहा करते थे कि थिरुवल्लुवर कभी भी गुस्सा नहीं हुए, उन्होंने कभी भी किसी को अपशब्द नहीं बोला, कभी भी किसी को गाली नहीं दी, ना ही वो कभी किसी के ऊपर चिल्लाए। In the same town there lived a rich young man. क्या बोल रहे हैं, उसी सेम शहर में एक रिच यंग मैन रहता था, मतलब कि एक जवान रिच मतलब अमीर, जवान अमीर आदमी रहता था। He wasted most of his time roaming around with his friends. क्या बोल रहे हैं कि वो जो अमीर रिच यंग मैन था, जो अमीर जवान अमीर आदमी था, आप देख सकते हो इस आदमी की बात हो रही है। ओके, क्या बोल रहे हैं, ये आदमी ज्यादातर अपना समय अपने दोस्तों के साथ इधर उधर घूमकर बर्बाद करता था। They often made fun of other people. Often मतलब अक्सर, फन मतलब आप बोल सकते हो मजाक उड़ाना, पीपल मतलब लोग। क्या बोल रहे हैं कि ये जो अमीर आदमी था, ये रिच यंग मैन, ये और इसके दोस्त लोग अक्सर लोगों का मजाक उड़ाया करते थे। I don't believe what people say about this Valluvar, said the young man one day. क्या यहाँ पर बोल रहे हैं, देखो ये जो रिच यंग मैन है, इसने एक दिन बोला कि लोग जो ये बातें बोलते हैं वल्लुवर के बारे में कि वो बहुत महान है, गुस्सा नहीं होता है, दूसरों को गाली नहीं देता है, दूसरों को अपशब्द नहीं बोलता है, ये सब बातों पर मैं यकीन नहीं करता हूँ, ऐसा ये रिच यंग मैन ने बोला। अब आगे क्या है, I am sure I can make him angry, come on let's have some fun today. और देखो ये यंग मैन जो है, रिच यंग मैन क्या बोला कि मुझे पक्का यकीन है कि मैं उसे गुस्सा दिला सकता हूँ। और अपने दोस्त को उसने बोला, देखो ये दोस्त को, कि चलो आज हम कुछ मज़े करते हैं। क्या मज़े करना था इसे, थिरुवल्लुवर को गुस्सा दिलाना था। ओके, अब आगे क्या है, So the arrogant young man approached Thiruvalluvar in the market and picked up a beautiful piece of fabric. देखो एरोगेंट मतलब क्या, घमंडी, अप्रोच मतलब पहुंचना, मार्केट मतलब बाजार, पिक मतलब उठाना, ब्यूटीफुल मतलब खूबसूरत, fabric, piece of fabric, piece मतलब टुकड़ा, फैब्रिक मतलब कपड़ा। क्या बोल रहे हैं, तो वो जो ये रिच यंग मैन था, यहाँ पे क्या बोला, एरोगेंट बोला गया है। क्या बोला, ये जो घमंडी यंग मैन था, जो घमंडी आदमी था, ये पहुंचा थिरुवल्लुवर के पास बाजार में और उसने उसकी दुकान से एक सुंदर सा कपड़े का टुकड़ा उठाया। आप देख सकते हो इसके हाथ में, ठीक है। How much does this whole fabric cost, he asked. देखो अब ये इसने कपड़ा उठाया अपने हाथ में, उसके बाद पूछा थिरुवल्लुवर से कि ये कपड़े का जो टुकड़ा है इसकी कीमत कितनी है। Eight coins the saint named the price. देखो क्या बोल रहे, ये जो सेंट थे थिरुवल्लुवर, इन्होंने बोला आठ कॉइन, उन्होंने इस कपड़े का प्राइस बताया eight coins. The young man unfolded unfolded the fabric and tore it into two. क्या बोले, जो आदमी था, ये जो यंग मैन था, इसने क्या किया, वो कपड़े को देखो तह करके रखा गया था, ऐसे फोल्ड करके, घड़ी करके, उसने क्या किया, उसको अनफोल्ड किया इस तरीके से, और उसके बाद उस कपड़े को उसने टोर मतलब फाड़ दिया दो टुकड़ों में। आप देख सकते हो इसके हाथ में जो कपड़ा है, सेम टुकड़ा नीचे भी पड़ा हुआ है, इसने फाड़ के इसको दो टुकड़े में कर दिया। ओके, बाकी क्या है, what's the price of this piece now. और उसने फाड़ने के बाद कपड़े को पूछा कि अब इसकी कीमत कितनी है, ऐसा उसने थिरुवल्लुवर से पूछा। देखते हैं आगे क्या होगा।
Four coins the saint answered politely. अब जो सेंट थे, जो साधु थे थिरुवल्लुवर जी, उन्होंने एकदम पोलाइटली मतलब एकदम प्यार से उन्होंने आंसर दिया कि चार कॉइन। पहले उन्होंने आठ कॉइन बोला था, जब उसने फाड़ के दो टुकड़े कर दिए उस रिच यंग मैन ने, तो वो बोले कि अब इसकी कीमत है चार coin. The youth was taken aback. Why doesn't this man get angry? देखो टेकन अबैक मतलब आप बोल सकते हो कि आश्चर्यचकित रह जाना, दंग रह जाना, ठीक है। एंग्री मतलब गुस्सा होना। क्या बोलो, जो यूथ था, वो जो जवान आदमी था, अब वो एकदम शौक में आ गया, एकदम हक्का बक्का रह गया कि ये आदमी गुस्सा क्यों नहीं हो रहा है, मैंने इसके कपड़े फाड़ दिए, दो टुकड़े कर दिए, फिर भी ये गुस्सा क्यों नहीं हुआ। अब आगे क्या है देखो, he then tore the half piece pieces into half again. क्या बोल रहे हैं कि उसके बाद ये जो युवक था, ये जो यंग मैन था, रिच यंग मैन, उसने क्या किया, जो कपड़े उसने हाफ में फाड़े थे उसको और भी हाफ हाफ टुकड़े में फाड़ दिया। पहले तो उसने दो टुकड़े किया था, अब वो दोनों टुकड़ों को भी हाफ हाफ में फाड़ दिया, मतलब उसने चार टुकड़े कर दिए। अब क्या है, एंड now, अब उसने क्या पूछा थिरुवल्लुवर से कि अब मतलब कि अब इसकी कीमत कितनी है, two coins was the answer. और थिरुवल्लुवर ने आंसर दिया दो कॉइन, अब इसकी कीमत है दो coin. Now it was a young man who become impatient and agitated. देखो यहाँ पर इंपेशेंट मतलब क्या, बेसब्र, एजिटेटेड मतलब क्या, उत्तेजित होना, गुस्सा होना आप बोल रहे हो, बोल सकते हो। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं देखो कि अब ये जो युवक था ये अब बेसब्र और उत्तेजित हो गया, गुस्सा होने लगा। तिरुवल्लुवर जी नहीं हुए। He tore the pieces, he tore the pieces into half again and again saying and now what's the price now. क्या बोल रहे हैं देखो, टोर मतलब फाड़ना, पीसेस मतलब टुकड़े, हाफ मतलब आधा, again and again, again and again मतलब कि दोबारा, बार बार, सेइंग मतलब कहना, प्राइस मतलब कीमत। देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि अब उस युवक ने क्या किया, वो जो कपड़ा था जो उसने फाड़ा था, जो कपड़े को दो पीस चार पीस में कर दिया था, अब उसको फाड़ फाड़ के और पीसेस में कर दिया। और उसके बाद थिरुवल्लुवर से पूछा कि अब इसकी कीमत क्या है। देखते हैं वो क्या बोले। Thiruvalluvar calmly went on reducing the price to half every time. क्या बोल रहे, कामली मतलब क्या, एकदम शांति से, रिड्यूसिंग मतलब घटाना, प्राइस मतलब कीमत, हाफ मतलब आधी, एवरी टाइम मतलब हर बार। क्या बोल रहे कि थिरुवल्लुवर जी एकदम शांति से वो जब जब कपड़ा वो फाड़ की कीमत पूछता रहा वो युवक, वो उसकी प्राइस आधी आधी करके बताते रहे। At last the fabric was reduced to rags. देखो यहाँ पर एट लास्ट मतलब आखिर में, फैब्रिक मतलब कपड़ा, रैग मतलब क्या बोलोगे, छोटा सा पीस एकदम कपड़े का। क्या बोल रहे हैं कि वो जो युवक था उसने इतनी बार कपड़े को फाड़ा कि अब उस कपड़े, कपड़ा फट फट के एकदम छोटा सा टुकड़ा सिर्फ बच गया था, उसने इतने पीसेस कपड़े के कर दिए।
Thiruvalluvar said in a quiet tone, now this fabric has become worthless, I will not name any price for these rags. क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि थिरुवल्लुवर जी ने एकदम धीरी आवाज में बोला कि अब ये जो कपड़ा है इसकी कोई कीमत नहीं है, वो अब वर्थलेस हो चुका है, इसकी कोई कीमत नहीं है, अब मैं इस कपड़े की कोई भी प्राइस नहीं दूँगा। ये जो कपड़े का जो टुकड़ा बचा है, छोटे छोटे पीसेस जो बचे हैं, इसकी मैं अब कोई भी कीमत नहीं बोलूँगा, यह वेस्ट हो चुका है, वर्थलेस हो चुका है। The young man did not know what to say. क्या बोले, वो जो युवक था अब उसे समझ में नहीं आ रहा था वो क्या बोले। But he was proud of his riches. क्या बोले, लेकिन उसे अपने अमीरी पर घमंड था, वो जो युवक था उसे। So he offered to pay eight coins to the saint. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, तो उसने ऑफर दिया एट कॉइन्स, उसने आठ सिक्के देने का ऑफर किया थिरुवल्लुवर जी को, ठीक है, कि मैं इस कपड़े का आपको आठ सिक्का दूँगा, आठ कॉइन दूँगा। For the first time Thiruvalluvar smiled but he refuse to take the money. क्या बोल रहे हैं कि अब इस दौरान पहली बार थिरुवल्लुवर जी स्माइल किए, हंसे और उन्होंने ये बोला कि ये पैसा वो नहीं लेंगे, ठीक है, उन्होंने मना कर दिया पैसा लेने से। देखो जो कॉइन रहती है ना, सोने को कॉइन है, ठीक है, पहले के टाइम पे देखो सोने चांदी ये सब के कॉइन यूज होते थे, तो यही सोने चांदी के कॉइन थे ये। Okay, young man now this fabric is is of no use. Thiruvalluvar ji ने क्या बोला कि यंग मैन मतलब कि उस युवक को बोला कि अब ये जो कपड़ा है ना ये किसी यूज का नहीं है, अब इसको इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। It has become worthless. Why? Because no one will be able to wear it now. क्या बोल रहे हैं वो, अब ये वर्थलेस हो चुका है, इसकी कोई भी कीमत नहीं है, अब अब ये किसी काम का नहीं है। और उन्होंने बोला ऐसा क्यों? क्योंकि अब इसे कोई पहन नहीं सकता। जब एक कपड़े को फाड़ फाड़ के इतने बड़े बड़े पीस, छोटे छोटे पीस में कर दोगे तब क्या यूज करा जाएगा, कोई भी यूज का नहीं है। तो वही थिरुवल्लुवर जी ने बताया उस युवक को। अब आगे क्या है, do you know the fabric was not made in a day, many people have toiled to make it. देखो फैब्रिक मतलब कपड़ा, पीपल मतलब लोग, टॉइल्ड मतलब मेहनत करना, ठीक है। तो अभी देखो थिरुवल्लुवर जी क्या बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि जो कपड़ा है ना ये एक दिन में नहीं बना है, इसको बनाने के लिए बहुत सारे लोगों ने कई दिनों तक मेहनत की। देखते हैं कैसे, किसने मेहनत की। The farmer who grew cotton in his field worked hard for months through sun and rain. He picked cotton from each boll and gave it for spinning. Farmer मतलब क्या, किसान, ग्रू मतलब उगाना, फील्ड मतलब खेत, वर्कड हार्ड मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत करना, सन एंड रेन मतलब कि सूरज और आप बारिश बोल सकते हो। यहाँ पर क्या बोल रहे हैं देखो कि अब बोल रहे हैं कि जो किसान है उसने पहले अपने खेत में कॉटन को उगाया और उसने उसको उगाने के लिए कई महीने, कई महीनों तक मेहनत की सूरज और बारिश में, और उसके बाद उसने ये जो कॉटन है अपने खेत से इसको क्या किया, निकाला, और उसके बाद किसान ने उस कॉटन को, उस कापूस को क्या किया, स्पिनिंग के लिए दिया, मतलब कताई के लिए दिया आप बोल सकते हो। ठीक है, अब आगे क्या है देखो, Then someone else carded the cotton and spun it into long uniform threads. देखो यहाँ पर कार्डेड मतलब क्या आप बोल सकते हो, कार्डेड मतलब पींजना, या तो आप बोल सकते हो अ, तराशना। ठीक है, अ, तो यहाँ पर देखो क्या बोल रहे हैं कि उसके बाद उस कॉटन को किसी ने तराश कर और उस कॉटन को एक लंबा धागे का, धागे का रूप दिया। The threads were dyed carefully so that they took, they took on these lovely colours. क्या बोल रहे हैं, उसके बाद जो धागा बना था उस, उसको अच्छे से कलर किया गया, लाल, पीला, हरा, नीला, ये सारे कलर उसको दिए गए ताकि ये जो कपड़े पर आप देख रहे हो अलग-अलग कलर, इसको इस तरीके से बुना जा सके। My wife and I wove the threads together, putting it in beautiful design. अब देखो थिरुवल्लुवर जी क्या बोल रहे हैं, उसके बाद मेरी पत्नी और मैंने मिलकर इस धागे को एक साथ बुनाई करके एकदम अच्छी डिजाइन बनाया। Okay, we thought someday someone will like this fabric, will be happy to wear it. क्या बोल रहे हैं अभी थिरुवल्लुवर जी कि मैंने सोचा था, हमने सोचा था कि किसी दिन कोई इस कपड़े को बहुत ही खुश होकर पहनेगा। Then all our work would have been rewarded. क्या बोल रहे हैं कि उसके बाद अगर कोई इसे एकदम हंसी खुशी पहनता तब हमारी जितनी भी मेहनत है हमें उसका फल मिलता, उसका इनाम मिलता, आप बोल सकते हो। When you destroyed the fabric, you destroyed all the love and labor that went into its making. Money cannot bring it back. तो डिस्ट्रॉयड मतलब बर्बाद करना, फैब्रिक मतलब कपड़ा, लव एंड लेबर मतलब प्यार और मेहनत आप बोल सकते हो, मनी मतलब पैसा, ब्रिंग बैक मतलब वापस लाना। अब देखो तिरुवल्लुवर जी क्या बोले ये सारी बातें बताने के बाद, लेकिन तुमने इस कपड़े को बर्बाद कर दिया, फाड़ कर आप बोल सकते हो। कैसे बर्बाद किया, फाड़ कर, और तुम, अ, ये बर्बाद करने की वजह से तुमने इसमें लगा हुआ जो मेहनत है, जो प्यार है, उसको भी बर्बाद कर दिया, और पैसा ये सब चीज़ों को वापस नहीं ला सकता है। ठीक है, ऐसा उन्होंने बोला उस युवक से। The softly spoken words touch the young man's heart. Now he was really ashamed of himself. देखो यहाँ पर अशेम्ड मतलब शर्माना, खुद पर शर्माना, हिमसेल्फ मतलब अशेम्ड ऑफ हिमसेल्फ मतलब खुद पर शर्माना।
हार्ट मतलब आपको मालूम है, दिल, टच मतलब छूना, सॉफ्ट स्पोकन वर्ड्स मतलब कि जो प्यार से बोले हुए शब्द, धीरे से बोले जाने वाले शब्द। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि थिरुवल्लुवर जी ने जो प्यार से धीरे से जो शब्द बोले थे, जो बातें बोली थी, वो जाकर उस युवक के दिल को छू गई। अब वो खुद पर शर्मिंदा हो गया, अब उसे खुद पर शर्म आने लगी थी। And do you know, Thiruvalluvar went to say, I can weave another fabric like this, but our life is also like this fabric. Thiruvalluvar ji क्या यहाँ पर अभी क्या बोल रहे हैं कि और क्या आपको पता है, थिरुवल्लुवर जी ये भी बोले कि मैं इस तरीके का कपड़ा वापस बना सकता हूँ, लेकिन हमारा जीवन भी इस कपड़े की तरह है। If you tear it apart with hasty thoughtless actions, it will be destroyed and you will not get it back again. If मतलब क्या, अगर, टेयर मतलब फाड़ना, हेस्टी मतलब क्या, जल्दबाजी में आप बोल सकते हो, थॉटलेस एक्शंस मतलब बिना सोचे समझे। ओके, यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि उन्होंने बोला अगर हम अपने जीवन को इसी तरीके से बिना सोचे समझे जल्दबाजी में हम ब-, उसे अगर बर्बाद कर दे तो हमारा जीवन हमेशा के लिए बर्बाद हो जाएगा और उसे हम कभी वापस नहीं ला पाएंगे। जो समय हमारा वेस्ट हो गया, जो हमने कर दिया है अपने जीवन को टाइम वेस्ट, समय बर्बाद, वो वापस नहीं आ सकता। Thiruvalluvar words open the young man's eye. क्या बोल रहे हैं, थिरुवल्लुवर जी के ये शब्द उस युवक की आंखें खोल दी। There and then he decided to give up his idleness and bad habits. देखो आइडलनेस मतलब क्या, मतलब कि जो बैठकर वो टाइम वेस्ट करता था, वो बैड हैबिट मतलब बुरी आदतें। क्या बोल रहे हैं कि उस समय से, वहाँ से उसने ये निश्चय किया, ये डिसाइड किया उस युवक ने कि आज के बाद मैं जो मेरी सुस्ती है, जो मैं बैठ के टाइम वेस्ट करता हूँ, वो ख़त्म करूँगा और अपनी बैड हैबिट्स, जो मेरी बुरी आदतें हैं, वो भी मैं ख़त्म करूँगा। ठीक है, ऐसा उसने निश्चय किया। ओके, I hope आपको ये चैप्टर अच्छे से समझा होगा कि जो हमारे चैप्टर का नाम था the worth of a fabric, मतलब एक क-, कपड़े की कीमत, किस कीमत की बात हो रही थी, इंसान की जो मेहनत लगती है उस कपड़े को बनाने में, जो समय जाता है, जो प्यार जाता है, वो सारी कीमत की बात हो रही थी। ओके, तो अभी इसके अगले वीडियो में मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स दे दूंगा, तो आप अगले वीडियो में क्वेश्चन आंसर्स भी, अ, इसके देख लेना, आपको मिल जाएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.